अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ तो साथियों, कैसे आप सब लोग। फाइनली यहाँ पे आप सब लोगों के लिए एग्जाम की डेट आउट हो चुकी है। आप में से जितने भी लोग ऐसे हैं जिन लोगों ने क्विज में पार्टिसिपेट किया है उन सब के लिए यहाँ पे गुड न्यूज निकल के आ चुकी है। एग्जाम का डेट आउट हो चुका है, साथ ही साथ यहाँ पे Selection List भी आउट हो चुका है। जितने भी लोग फाइनल एग्जाम के लिए अपॉइंट किए गए हैं, सिलेक्ट किए गए हैं, जिन लोगों की रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गई है, तो अब आप सब लोगों को किस तरह से पता चलेगा कि आपकी रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हुई है या नहीं है, और साथ ही साथ आपको यह भी पता चलेगा कि आपका Exam Date कब है, टाइम क्या है, किस समय आपको देना है, कहां पे देना है, सब कुछ यहां पे आपको बताया जाएगा। और साथ ही साथ यहां पे ये जो नोट्स आपको दिए गए थे ये आपको किस तरह से रीड आउट कर लेने हैं लास्ट दिनों में, वो भी यहां पे आपको बताया जाएगा। इसीलिए वीडियो आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है। जिस जिसने भी यहाँ में यहाँ पे क्विज में पार्टिसिपेट किया है उन सब के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है, और अभी भी अगर कोई क्विज में पार्टिसिपेट करना चाहता है उसके लिए भी वीडियो इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल सबके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को एंड टू एंड जरूर देखना। तो ज्यादा टाइम पे वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्टली हम आ जाते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हो जो Exam Date और साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन लिस्ट है यहाँ पे आउट हो चुका है। आपने जो क्विज में पार्टिसिपेट किया था जो कि नोटिफिकेशन नंबर 1 ऑफ 2023 थी, जो कि 7 दिसंबर 2023 को नोटिफिकेशन आउट हुई थी Quiz Competition के लिए, जिसमें विनिंग अमाउंट जो है टेन थाउजेंड रुपीज है। और साथ ही साथ यहां पे मैं बात करूं जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिन लोगों ने इस क्विज में रजिस्ट्रेशन की थी और यहां पे जो है उनका दो जो एग्जाम है वो दो फेजों में शेड्यूल किया जाएगा। सबसे पहला एग्जाम जो है वो आपका डेमो टेस्ट होगा, याद रख लेना। सबसे पहला एग्जाम जो आपका डेमो टेस्ट होगा, वो जो डेमो टेस्ट होगा 22 दिसंबर 2023 यानी कि 22 दिसंबर को आपको डेमो आपका डेमो टेस्ट होगा, जो कि 5 बजे कंडक्ट किया जाएगा। लेकिन याद रखना है जो डेमो टेस्ट है इसमें जो है कोई भी प्राइस डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जाएगा। ये जो है 5-6 क्वेश्चंस का डेमो टेस्ट होगा, ऐसे ही रैंडमली क्वेश्चन पूछे जाएंगे ताकि आप समझ सको, इसको इसको लेकर जो है चिंता करने की जरूरत नहीं है। और ये जो डेमो टेस्ट रहेगा ये जो है 5 बजे से आप दे सकते हो। और साथ ही साथ यहाँ पे जो आपका फाइनल एग्जाम है, यानी कि जो फाइनल एग्जाम आपका होगा वो 24, ठीक है ना, 24 दिसंबर 2023 को जो है यहाँ पे शेड्यूल करवाया गया जाएगा। यानी कि आपका जो फाइनल एग्जाम है 22 दिसंबर 2023 को 5 बजे जो है शेड्यूल किया गया है। और ये भी आपको याद रख लेना है कि ये एग्जाम आपको किस तरह से देना है, क्या देना है, ये सारा का सारा मैंने समझा के रखा है गाइडेंस वीडियोस में, वो एक बार चेक कर लेना। यहाँ पे आप सब लोगों को ये भी इंफॉर्मेशन दी जाती है, जितने भी पार्टिसिपेंट ऐसे हैं जिन लोगों ने क्विज में पार्टिसिपेट किया है उन सबसे रिक्वेस्ट की जाती है, उन सबको एडवाइस किया जाता है कि जो गाइडेंस वीडियोस अवेलेबल है एप्लीकेशन में उसी पैकेज में उनको एक बार एग्जाम से पहले जरूर देख लेना। अगर आपने वो नहीं देखे होंगे तो आप जो है ये एनालाइज नहीं कर पाओगे किस तरह से आपको एग्जाम देना है, कहां पे देना है, किस तरह से आपका एग्जाम होगा, तो आप जो है मुश्किलात में पड़ सकते हो और आपको जो है दिक्कत आ सकती है, उससे आपको उस, जो प्रॉब्लम आपको खुद से फेस करनी पड़ेगी। यहाँ पे आपको दोबारा से ये मैं बताना चाहूंगा कि आपको जो है गाइडेंस वीडियो चेक कर लेने हैं, जो कि ऑलरेडी क्विज पैकेज में अवेलेबल हैं, ठीक है। ये गाइडेंस वीडियोस आपको कहां से मिलेंगे, किस तरह से मिलेंगे, वो भी मैं आपको अभी समझाऊंगा। देखो चलो सबसे पहले मैं आपको वही समझा देता हूं। ये जो आपके गाइडेंस वीडियोस हैं, जब आप अपने एप्लीकेशन में जाते हो उसके बाद आप जो है माई कोर्स में जब आप क्लिक करते हो तो आपके सामने पैकेज आता है। ये यहाँ पे रैंडमली इमेज है, आपको क्विज पैकेज वहां पे शो होगा, ठीक है ना। उस क्विज पैकेज के इमेज पे जब आप क्लिक करते हो तो उसके सामने इस तरह से आपका इंटरफेस आता है। तो ये जो पहला वाला है ना, जो पहला वाला आइकन है, जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक फोल्डर दिखेगा प्राइस क्विज का। उस पर आप क्लिक करोगे तो क्विज गाइडेंस का फोल्डर आएगा। उस पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने तीन वीडियोस आ जाएंगे। वो तीनों के तीनों वीडियोस आपको देख लेने, जिससे आपका सारा का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, किस तरह से आपको एग्जाम देना है, क्या कुछ करना है, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। और साथ ही साथ ये जो तीसरा आइकन है, यहाँ पे आपको नोट्स मिल जाते हैं और नोटिफिकेशन मिल जाती है। ये जो नोटिफिकेशन अपलोड हुई है, ये पूरी की पूरी नोटिफिकेशन आपको वहां से भी मिल जाएगी और इसे आप डाउनलोड भी कैसे कर पाओगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। और आपका जो टेस्ट होगा वो इस वाले आइकन पे होगा, फोर्थ वाले आइकन पे होगा। लेकिन आपको मैं बताता चलूं कि यहाँ पे जो पहला आइकन है, इसके नीचे जो प्राइस क्विज का फोल्डर है उस पर जब क्लिक करोगे, क्विज गाइडेंस पे क्लिक करोगे, आपके सामने तीन वीडियोस आएंगे। वो तीनों के तीनों वीडियोस लाजमी सब लोगों को देख लेने हैं जिनका एग्जाम होने वाला है, जो सिलेक्ट हुए हैं, और साथ ही साथ उनको सब कुछ पता चल जाएगा क्या करना है, ठीक है ना। आपके नोट्स वगैरह कहाँ पे अवेलेबल करा दिए जाएंगे यहाँ पे, और ये नोटिफिकेशन भी यहीं पे होगी। और जो आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा, जो आपको समय बताया गया और आपको जो टाइम बताया गया है, वो टेस्ट अपलोड कहाँ पे किया जाएगा वो आपको चौथे आइकन पे देखने को मिलेगा। ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। और साथ ही साथ यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं, और हाँ अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, यहाँ पे मैं आपको बताता चलूं, आप जो है इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, डायरेक्टली मुझसे बात कर सकते हो। और हाँ, इस क्विज की जो रजिस्ट्रेशन है वो क्लोज हो चुकी है। अब हमारे एप्लीकेशन पे आपको ये पैकेज नहीं देखने को मिलेगा, वहां पे रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुकी है। जितने लोग ऐड हो गए हैं वही ऐड हो गए हैं, अब यहाँ पे ऐड कोई नहीं हो पाएगा। लेकिन हाँ, आज जो है 19 तारीख है, कल 20 तारीख है, कल दिन के लिए भी रजिस्ट्रेशन ओपन रहेगी, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन ओपन रहेगी। जिसको भी ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन करानी होगी वो इस नंबर पे कॉल कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ कल दिन के लिए और आज, ठीक है ना। मतलब आ, सिर्फ और सिर्फ 20 तारीख यानी कल दिन के लिए यहाँ पे ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन ओपन रहेगी। उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन ऑफलाइन भी ओपन नहीं होगी, याद रखें। जिसको भी अभी भी एंटर होना है वो इस नंबर पे कॉल कर सकता है और ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। और अगर आपको और भी कोई डाउट है तो आप इस पर कॉल कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो, ये जो यहाँ पे आप कैंडिडेट देख रहे हो, ये जो लिस्ट यहाँ पे आउट हुआ है, ये जो है फाइनल लिस्ट है जिन लोगों की रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हुई है विदाउट एनी फॉल्ट, और ये जो है सिलेक्ट किए गए हैं फाइनल एग्जाम के लिए। अगर मैं इन कैंडिडेट्स की बात करूं, ये सभी कैंडिडेट जो है फाइनल एग्जाम के लिए एलिजिबल है और फाइनल एग्जाम के लिए सिलेक्ट हुए हैं, इनकी रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हुई है।
यहाँ पे ये लिस्ट आप चेक भी कर सकते हो, यहाँ पे आपका नाम देखने को मिलेगा और जो आपके फोन नंबर के लास्ट टू डिजिट है वो आपको इस एरिया में देखने को मिलेंगे और यहाँ पे आपको एड्रेस का एरिया देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन स्टेटस देखने को मिलेगा। देखिए मैं और भी बहुत सारे कैंडिडेट्स की रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने वाला था क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने जो है अपना एड्रेस फिलअप नहीं किया है और साथ ही साथ एक कैंडिडेट ऐसा ऐसा भी है जिसने अपना नाम सिर्फ और सिर्फ लिखा है स्टूडेंट। मैंने पहले ही कहा था कि यहाँ पे अपना वैलिड नाम लिखना और अपना वैलिड एड्रेस लिखना और ये जो एड्रेस है ये सबको मैंडेटरी था फिल करना, लेकिन कोई बात नहीं, इस क्विज में मैंने जो है एडजस्ट कर लिया है, जिसका एड्रेस छूट गया वो मैंने एडजस्ट कर लिया और एक ने अपना नाम कुछ स्टूडेंट वगैरह लिखा था वो भी मैंने एडजस्ट किया। लेकिन जो नेक्स्ट क्विज होगी और जो हमारे आने वाले क्विज होंगे उनका ध्यान रखना, ठीक है ना। हमारी क्विज जैसी ही एंड होगी उसके बाद दूसरी नोटिफिकेशन आएगी दूसरी क्विज की, ये भी आप सब लोग याद रखना, लेकिन उन उस क्विज में इन चीज़ों का ख्याल रखना। तो यहाँ पे जो पूरा लिस्ट है ये आप डाउनलोड भी कर पाओगे और साथ ही साथ ये आप जो है एप्लीकेशन भी देख पाओगे, आप चिंता ना करें, ठीक है ना। यहाँ पे आपको याद रखना है, यहाँ पे जो कैंडिडेट्स है जैसे कि उजैर रियाज है, तबस्सुम अमीन है, ठीक है ना, मुख्तार अहमद मीर है, खुशबू शेख है, बासित है, शाहिद है, शाहिद करीम है, रेशी जावेद है, हिलाल अहमद है, अबरार बशीर है, ताइबिश है, सूफी यासिर है, वसील वासिल है, साहिल कयूम है, उबैद बशीर है, यहाँ पे कामरान अहमद खांडे है, अरुण जीत है, मीर साइमा है, ठीक है ना, गुलशन नज़ीर है, किफ़ायत बशीर है और भी बहुत सारे कैंडिडेट्स है, कितने का नाम मैं पढ़ूं, लेकिन यहाँ पे कम ही कैंडिडेट हमने जो है फाइनल एग्जाम के लिए अपॉइंट किए हैं जिनकी रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हुई है विदाउट एनी फॉल्ट। यहाँ पे जो है ये फाइनल एग्जाम के लिए सिलेक्ट हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैंडिडेट जो है फाइनल एग्जाम के लिए सिलेक्ट हुए हैं। और साथ ही साथ आपको बताता चलूँ कि ये पूरा का पूरा लिस्ट जो है कहाँ से आपको देखने को मिलेगा, ये वहीं से जहाँ पे आपको जो है नोट नोट्स वगैरह अवेलेबल है, notification notes and notification section, वहीं पे आपको ये अवेलेबल देखने को मिलेंगे। सब लोगों को ट्रेन किया गया है, बताने की जरूरत नहीं है, सब लोगों को पता है कहाँ से मिलेगा कहाँ से नहीं मिलेगा, ठीक है ना। आपको माई कोर्स में जाना है, साथ साथ वहां पे जो आपका पैकेज उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो है थर्ड आइकन पे नोट्स एंड नोटिफिकेशन, वहीं पे आपको ये भी नोटिफिकेशन देखने को मिलेगी। और साथ ही साथ ये जो पहला वाला आइकन है याद रख लेना, सभी लोग चेक कर लेना कि जिस जिस इसमें जो तीन वीडियोस है वो सभी लोग मैंडेटरी देख लेना एग्जाम से पहले। और हाँ, हमारी एप्लीकेशन वो एक बार चेक कर लेना कि उसकी उसका जो अपडेट है, जिस उसको अपडेट आया वो अपडेट कर लेना प्ले स्टोर से, याद रख लेना एग्जाम से पहले हमारी एप्लीकेशन एक बार अपडेट कर लेना जिस जिसको अपडेट आया होगा। अब रहा सवाल ये ये जो Selection List है ये आप कहां से डाउनलोड कर सकते हो, और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि इस, इस जो पीडीएफ है इसमें आपको किस तरह से क्या कुछ पढ़ना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, ये जो पूरी की पूरी नोटिफिकेशन है, पूरी की पूरी नोटिफिकेशन, ठीक है ना, पूरी की पूरी जो नोटिफिकेशन है ये आपको कहां से मिलेगी, एक तो एप्लीकेशन से भी मिलेगी और साथ ही साथ ये जो आप वीडियो देख रहे हो, अगर आप वीडियो देख रहे हो यूट्यूब से तो कमेंट बॉक्स में आपको पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगी, वहीं से उसमें उस लिंक पे क्लिक करके आप इस पूरी एप्लीकेशन, इस पूरी जो नोटिफिकेशन उसको डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप फेस फेसबुक से देख रहे हो तो ऊपर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी इस पूरी पूरी पीडीएफ की, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन ठहरे, अभी डाउनलोड मत करें, यहाँ पे अभी आपको समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। वो क्या है, वो है ये पीडीएफ, ठीक है ना। मैं फिर भी एक बार अनाउंस दोबारा से कर देता हूँ कि 22 तारीख को यहाँ पे आप देख सकते हो, 22 तारीख को आपको आपका डेमो रखा गया है जो कि रैंडमली होगा चार पांच या छह क्वेश्चंस का, लेकिन वो मैं हार्ड डालूंगा, उसको देखकर परेशान मत होना, ठीक है ना, वो मैं रैंडमली डालूंगा। लेकिन बिलीव मी बिलीव मी जो आपका 24 तारीख को संडे को जो आपका एग्जाम होगा पांच बजे, वो इतना ईजी होगा, इतना ईजी होगा कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते हो। बेसिक से बेसिक होगा इट्स में, ठीक है ना। मैं आप उम्मीद रखें जिसने हार्डवर्क की होगी वो जीतेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं आपको बताता चलूं कि ये जो पीडीएफ है सब लोगों ने ये रीड आउट कर ली होगी, अच्छी तरह से पढ़ लिया होगा, ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ी बहुत गाइडेंस कर लेता हूँ इसमें। जैसे कि यहाँ पे जो ये पॉइंट जो है ना, ये आपको याद रखने हैं। The study of past is called history, ये आपको याद रखने हैं। इन्हीं पॉइंट से आपके जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये पॉइंट्स आपको जहन में रख लेने हैं अच्छी तरह से। ये जो सोर्सेस है, लिटरेरी सोर्स क्या है, फॉरेन सोर्स क्या है, ठीक है ना। साथ ही साथ ये जो ऋग्वेदा है, इसके रिगार्डिंग ये जो पॉइंट्स है ना, ये आपको याद रख लेना है। ऋग्वेदा क्या है, सबसे ओल्डेस्ट वेदा है, इसमें कितने हाइम्स पाए जाते हैं, आ, कितने मंडालस हैं इसमें, ठीक है ना। ये जो रीडर है इस बुक का उसे क्या कहते हैं, आ, साथ ही साथ ये जो थर्ड मंडल है ये किसने कंपोज किया है, ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं अच्छी तरह से। समवेदा के रिगार्डिंग इसे जो है वेदा ऑफ म्यूजिक के नाम से भी जाना जाता है, इसके रीडर को क्या कहते हैं, उदात्री कहते हैं। इसे जो है ये जो समवेदा है म्यूजिकल फॉर्म में है, ये आपको याद रख लेना है। इसमें कितने हाइम्स हैं। यजुर्वेदा, इसका नाम क्या है, ठीक है ना, ओल्डेस्ट वेदा कौन सी है, या जो इस इस तरह से जो है ये बात है आपको याद रखनी है। अथर्वेदा, अथर्वेदा इसमें किसके रिगार्डिंग, किसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलती थी, जिस तरह से मैजिक के डिजीज या इस तरह से डिजीज प्रिवेंशन, इसका आथर कौन है, वेदंगास, टोटल कितने वेदंगास है, ठीक है ना। इसी तरह से जो पॉइंट्स आपको माइंड में बिठाने हैं, अच्छी तरह से बिठाने हैं। उसके बाद ये जो हिस्टोरिकल लिटरेचर है, अर्थशास्त्र किसने लिखी है, ठीक है ना, जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, राजतरंगिणी, राजतरंगिणी इसका ऑथर कौन है, राइटर कौन है, किसने लिखा है, क्या कुछ है, चचनामा, ये जो सोर्स है, ठीक है ना, ये आपको अच्छी तरह से याद रखने हैं, माइंड में बिठा देने हैं अच्छी तरह से। इसके बाद ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जैसे कॉइन्स की स्टडी को क्या कहते हैं, मेडल्स की स्टडी को क्या कहते हैं, सबसे ओल्डेस्ट कॉइन कौन है, ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सभी के सभी माइंड में आपको बिठा देने हैं, अच्छी तरह से आपको याद रख लेने ताकि आप याद रख पाओ, ठीक है ना। और साथ ही साथ यहाँ पे इसी तरह से पॉइंट्स आपको पढ़ने हैं। आपके एग्जाम में जो है तीस से पैंतीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें छः से सात मिनट या पाँच छः मिनट या इस तरह से आपको जो है समय दिया जाएगा। वो मैंने आपको सब कुछ बता के रखा है गाइडेंस वीडियोस में, ये आप एक बार चेक कर लें। लेकिन यहाँ पे मैं जो है रियलिटी कह रहा हूँ कि जितना ईगर आप नहीं होना उतना ईगर मैं हूँ ये देखने के लिए कि विनर कौन बनेगा, जो टेन पोजीशन है कौन, इसमें से, इन्हीं में से इन्हीं में से ये जो यहाँ पे लिस्ट है, इसी लिस्ट में से कोई एक बंदा होगा जो कि यहाँ पे विनर आएगा, रैंक वन लाएगा, रैंक टू लाएगा, रैंक थ्री लाएगा, टेन रैंक तक जो आएंगे वो यहाँ पे प्राइज जीतेंगे। लेकिन यहाँ पे आपको फिर भी मैं बताता चलूँ कि जो प्राइज है it's appreciation. आप सब लोगों को मैं रियलिटी में कह रहा हूँ, ये जितने भी कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे, सबसे पहली बात आप सब लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और welcome आपका मैं करता हूँ कि आपके अंदर ये गट्स है कि आप यहाँ पे जो है इस फील्ड में आए और अपने आप को परखने की आपने कोशिश की। जो भी होगा, जो भी होगा आपको जो है कॉमन लेना है, चाहे आपकी रैंक आए ना आए, चाहे आप अच्छा करो ना करो, लेकिन आपको ये याद रखना है कि आप जो है किसी ना किसी क्विज में आपको रैंक लानी है। ये टारगेट आपको रखना है कि किसी ना किसी क्विज में आपको रैंक लानी है, आपको अपना बेस्ट देना है, किसी ना किसी क्विज में आप रैंक वन पे आओगे, ठीक है ना। यहाँ पे आप अपने आप को कंपेयर कर पाओगे, जो यहाँ पे सौ दो सौ लोग जो है यहाँ पे, जितने भी लोग यहाँ पे हैं, इनमें से आप कितना आगे हो कितना पीछे हो, आपके अंदर कितने गट्स है, वो आप यहाँ पे अच्छी तरह से चेक कर पाओगे, एनालाइज कर पाओगे। ज्यादा यहाँ पे आपको जो है परेशान होने की जरूरत नहीं है। Wish you all the best सब लोगों को मेरी तरफ से। ईजी है, सब लोग कर पाओगे। जो लोग रैंक लाएंगे अच्छी बात है, जो लोग नहीं लाएंगे वो नेक्स्ट क्विज में अपना बेस्ट देंगे, अच्छा देंगे। लेकिन हमारी क्विज आती रहेगी इंशाल्लाह हर मंथ। ये क्विज एंड होने के बाद फौरन हमारी नेक्स्ट क्विज होगी, उसकी नोटिफिकेशन आएगी, उसकी रजिस्ट्रेशन चलेगी, उसका सिलेबस हम आउट करेंगे। और हाँ, यहाँ पे थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज कर लेना, पहले क्विज में हमने सिर्फ और सिर्फ एक पोर्शन रखा था, वो है हिस्ट्री का। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे भी थे जो अदर बैकग्राउंड से उनको थोड़ी बहुत दिक्कत हुई, लेकिन जो हमारी नेक्स्ट क्विज होगी उसके लिए हम सिलेबस आउट करेंगे जिसमें थोड़ा थोड़ा हर एक पोर्शन में रखेंगे ताकि हर एक को आसानी हो पहले क्विज में मैनेज कर लेना। Wish you all the best, अल्लाह हाफिज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। और यहाँ पे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेन विनर्स के इंटरव्यू के साथ। साथ ही साथ जो है नेक्स्ट क्विज में जब प्राइज डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो बहुत मजा आएगा, मुझे आपसे भी ज्यादा इंतजार है। Wish you all the best, अल्लाह हाफिज।